Hello students, Study Focus में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम सेवन्थ क्लास साइंस का थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम है Fibre To Fabric. Last video में हमने देखा था कि फाइबर से थ्रेड कैसे बनाया जाता है और हमने प्रोसेसिंग देखी थी फाइबर्स की वूल बनाने में और इसके डिफरेंट स्टेप्स हमने देखे थे। जो फर्स्ट स्टेप था वो था शेयरिंग। तो what is shearing? Shearing में क्या होता है? Shearing is the removal of the fleece of the sheep along with the thin layer of skin is called shearing. ठीक है, जब शीप की स्किन के ऊपर जो हेयर्स होते हैं उनको रिमूव कर देते हैं वो होती है शेयरिंग। शेयरिंग के बाद जो सेकंड स्टेप आता है वो होता है स्काउरिंग। स्काउरिंग मीन्स सफाई करना। तो स्काउरिंग में हम क्या करते हैं, जब शेयरिंग में हम जो शीप होती है शीप के हेयर को रिमूव करते हैं तो उन हेयर्स को बड़े बड़े पानी के टैंक्स में साफ़ किया जाता है ताकि उसमें कुछ गंदगी अगर हो तो वो रिमूव हो जाए। ठीक है, तो स्काउरिंग में क्या करते हैं, the shear skin with hair is thoroughly washed in tanks to remove grease, dust and dirt. This is called scouring. Scouring में जो बड़े बड़े टैंक्स होते हैं या फिर मशीन की हेल्प से हम क्या करते हैं, जो शेयर स्किन होती है हेयर के साथ उनको साफ़ करते हैं। तो ये होती है स्काउरिंग। थर्ड स्टेप जो था वो था सॉर्टिंग। सॉर्टिंग यानी कि छांटना या छंटाई करना। तो सॉर्टिंग में क्या करते हैं, जो अलग अलग टेक्सचर के हेयर्स होते हैं उनको सेपरेट करते हैं। ठीक है, the hairs of different textures are separated और सॉर्टेड। ठीक है, जो अलग अलग टेक्सचर के हेयर्स होते हैं, जैसे कि कुछ कोर्स हेयर होते हैं, कुछ सॉफ्ट होते हैं, तो उनको हम सेपरेट करते हैं और ये प्रोसेस होती है सॉर्टिंग। सॉर्टिंग के बाद हम क्या करते हैं, जो स्मॉल फ्लफ़ी फाइबर्स होते हैं, फ्लफ़ी मीन्स जो रोएदार फाइबर्स होते हैं, तो छोटे छोटे जो रोएदार फाइबर्स होते हैं जो कभी कभी आपकी स्वेटर्स के या गर्म कपड़ों के ऊपर आ जाते हैं, उनको हेयर्स में से रिमूव किया जाता है। ठीक है, इनको रिमूव किया जाता है, जो जिन्हें हम बर्स कहते हैं। तो बर को रिमूव करने के बाद हम क्या करते हैं, जो हेयर हमारे पास आ जाते हैं उनको हम फिर से स्कॉट करते हैं, अच्छे से पानी से उनको अच्छे से साफ़ करते हैं और उनको सुखा लेते हैं। सुखाने के बाद उनमें अलग अलग कलर के डाई किए जाते हैं। ठीक है, अलग अलग कलर से उनमें डाई की जाती है। और जो लास्ट स्टेप हमारे पास आता है उसमें हम फाइबर्स को क्या करते हैं, सीधा करते हैं, उनको कॉम्ब करते हैं। ठीक है, उनको कंघी करते हैं ताकि कुछ गंदगी अगर उन हेयर्स में रह जाती है तो वो रिमूव हो जाए। और कॉम्ब करने के बाद उनको रोल कर लिया जाता है यार्न में। ठीक है, उनको जो है वो धागों के फॉर्म में रोल कर लिया जाता है। फिर जो हमारे पास लॉन्गर फाइबर आ जाते हैं, जब हम रोलिंग के बाद जो हमारे पास लॉन्गर फाइबर बचते हैं उनसे हम ऊनी धागा बना लेते हैं। स्वेटर्स बनाने के लिए उनसे हम ऊनी धागा बना लेते हैं। और जो छोटे फाइबर्स, जो शॉर्टर फाइबर्स बच जाते हैं उनकी कताई करके जो गर्म कपड़े होते हैं, जो वूलन क्लोथ होते हैं, वो हम बना लेते हैं। तो इस तरह से हमने अब देखा कि कैसे फाइबर से थ्रेड बनाया जाता है, कैसे यार्न बनाया जाता है। सबसे पहला स्टेप जो होता है वो होता है शेयरिंग। शेयरिंग में हम जो शीप होती है उसके हेयर्स को अलग करते हैं। फिर स्काउरिंग में जो हेयर्स को हमने अलग किया शेयरिंग में, उनको बड़े बड़े पानी के टैंक्स में या फिर मशीन की हेल्प से उनकी सफाई करते हैं और फिर बाद में उनसे बर निकाल के उनमें डाई करके जो है वो उनको रोल कर लिया जाता है। ठीक है, तो अब अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं।
आज हम पढ़ेंगे Silk के बारे में। Silk यानी कि रेशम। Silk fibres are also animal fibre. तो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा जो वूल होती है, वूल हमें मिलती है एनिमल से, जैसे कि शीप से, गोट से, ठीक है, कैमल से, याक से, या फिर जो अल्पाका होते हैं, ठीक है, तो बहुत सारे एनिमल से हमें जो है वो ऊन मिलती है। तो उसी तरह जो फाइबर Silk होते हैं, Silk फाइबर जो होते हैं वो भी हमें एनिमल से मिलते हैं, ये एनिमल फाइबर्स होते हैं। Silk worms spin the silk fibre. अब जो रेशम का कीड़ा होता है वो बनाता है रेशम के फाइबर्स, ठीक है, वो Silk फाइबर्स बनाता है। The rearing of silkworm for obtaining silk is called sericulture. Rearing होता है पालना, ऑब्टेनिंग होता है प्राप्त करना, ठीक है। तो जो रेशम के रेशे होते हैं, जो Silk फाइबर्स होते हैं, Silk फाइबर्स को पाने के लिए, Silk फाइबर्स को प्राप्त करने के लिए सिल्क वर्म्स को पालना, ठीक है, रेशम के कीड़ों को पालना, वो होता है सेरिकल्चर, ठीक है। रेशम के फाइबर्स को लेने के लिए जब हम रेशम के कीड़ों को पालते हैं तो वो होता है sericulture. What is sericulture? The rearing of silkworm for obtaining silk is called sericulture. रेशम पाने के लिए जब हम रेशम के कीड़ों को पालते हैं तो वो होता है sericulture. Find out from your mother, aunt, grandmother the kind of silk saris they have. तो आप अपनी मम्मी से, आंटी से या फिर दादी से पता लगा सकते हैं कि उनके पास कितनी तरह की Silk की साड़ियाँ हैं। List the kinds of silk, और जितनी भी तरह की Silk की साड़ियाँ उनके पास हैं तो आप उनकी लिस्ट बना सकते हैं। Before we discuss the process of obtaining silk, it is necessary to know the interesting life history of the silk moth, ठीक है। तो इससे पहले हम ये जानें कि Silk जो है वो हमें कैसे मिलता है, हमें कैसे Silk मिलता है, ये जानने से पहले हम ये जानेंगे कि जो रेशम का कीड़ा होता है उसकी लाइफ हिस्ट्री क्या है, ठीक है। जो silk मॉथ होता है, जो रेशम का कीड़ा होता है, वो लाइफ हिस्ट्री मीन्स वो अपनी लाइफ में क्या करता है, वो किस तरह से ग्रो करता है, क्या खाता है, किस तरह से वो Silk फाइबर्स बनाता है, तो ये सारी चीज़ हम पहले जानेंगे। Life history of silk moth, silk moth यानी कि जो रेशम का कीड़ा होता है, ठीक है। The female silk moth lays egg, जो फीमेल होती है silk मॉथ की जो फीमेल होती है, लेज एग मीन्स वो अंडे देती है, ठीक है, तो वो अंडे देती है। फ्रॉम विच हैच लार्वे, और जब वो अंडे टूटते हैं, हैच मीन्स टूटना, ठीक है, तो जब वो अंडे टूटते हैं तो उनमें से क्या निकलते हैं, उनमें से लार्वे निकलते हैं, विच आर कॉल्ड Caterpillars और सिल्क वर्म। और जो लार्वे होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, Caterpillar कहते हैं या फिर सिल्क वर्म कहते हैं। सिल्क वर्म क्यों कहते हैं, क्योंकि जो लार्वे होते हैं वो कीड़े की तरह होते हैं, कीड़े की तरह होते हैं। अब ये जो Silk के कीड़े होते हैं तो इसलिए इन्हें सिल्क वर्म कहते हैं, ठीक है, या फिर इनको Caterpillar कहते हैं। तो आप कुछ भी बोल सकते हैं। जब वो अंडे जब हैच होते हैं, जब अंडे टूटते हैं तो उनमें से Larva निकलता है और लार्वे को या तो हम Caterpillar कहते हैं या फिर सिल्क वर्म कहते हैं। ये सभी जो हैं वो एक ही हैं, ठीक है। They grow in size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of its life history called pupa. अब क्या होता है, ये जो Caterpillar होता है, जो Larva होता है, ये ग्रो करता है साइज़ में, ये खाना खाता है, पत्तियों को खाता है, ठीक है, और फिर ये ग्रो करता है, बड़ा होता है। और जब इसने अपनी लाइफ की दूसरी अलग स्टेज में आगे वाली स्टेज में जाना होता है तो ये क्या करता है, ये Pupa बन जाता है, ठीक है। इसकी नेक्स्ट स्टेज कौन सी आएगी, Pupa बन जाएगी। It first weaves a net to hold itself. तो ये जो Caterpillar होता है सबसे पहले क्या करता है, वीव्स होता है बुनना, तो ये एक नेट बनाता है। जैसे मकड़ी अपने रहने के लिए एक नेट बनाती है, ठीक है, वाइट जो थ्रेड होती है, जो मकड़ी होती है वो वाइट कलर के थ्रेड से एक जाला बनाती है। तो उसी तरह ये जो Caterpillar होता है ये इसने जब अपनी लाइफ की नेक्स्ट स्टेज में जाना होता है, जब इसने Pupa बनना होता है तो ये क्या करता है, एक नेट बनाता है, ठीक है, नेट बुनता है। Then it swings its head from side to side in the form of the figure of figure of eight, ठीक है। स्विंग्स होता है हिलाना, ठीक है। तो ये क्या करता है Caterpillar, क्या करता है, जब इसने Pupa बनना होता है तो ये क्या करेगा, ये एक नेट बनाएगा अपने लिए, एक नेट बनाएगा रहने के लिए। तो इस तरह से एट की शेप में, एट की फिगर में इस तरह से जो है ये अपने हेड को घुमाना शुरू करता है, ठीक है। स्विंग्स इट्स हेड मीन्स ये अपने हेड को जो है वो एट की शेप में इस तरह से जो है वो अपने हेड को घुमाता है। कौन, Caterpillar घुमाता है, क्योंकि इसने क्या करना है, Caterpillar ने Pupa बनना है। तो Pupa बनने के लिए पहले ये क्या करेगा, अपने लिए नेट बनाएगा। तो नेट कैसे बनाएगा, ये अपने हेड को जो है वो इस तरह से एट की शेप में इस तरह से घुमाता जाता है, घुमाता जाता है। और जब ये सिर को घुमाता है, during these movements of the head the caterpillar secretes fibre, ठीक है। तो जब ये इस तरह से मूव करेगा, इस तरह से जब मूव करेगा तो इसके मुंह से जो है वो एक फाइबर सेक्रीट होगा, ठीक है। Caterpillar सेक्रीट करेगा फाइबर, इसके मुंह से एक फाइबर जो है वो इसके मुंह से निकलेगा इस तरह से। और ऐसे जब ये घूमता है तो इस तरह से फाइबर जो है वो भी सेक्रीट हो रहा है साथ में, ठीक है। मेड ऑफ अ प्रोटीन। और ये जो फाइबर ये मुंह से सेक्रीट कर रहा है ये किस चीज़ का बना होता है, प्रोटीन का बना होता है। Which harden on exposure to air and become silk fibre, ठीक है। और जब ये प्रोटीन, जब वो फाइबर एयर के कांटेक्ट में आता है तो ये हार्ड हो जाता है, सख्त हो जाता है और Silk Fibre बना देता है। जो Silk Fibre होता है, जो रेशम का थ्रेड होता है वो बना देता है। इस तरह से Caterpillar क्या करता है, Caterpillar एट की शेप में जो इस तरह से घूमता है, इस तरह से हिलता है और ठीक है अपने हेड को इस तरह से वो एट की फिगर में हिलाता है। और जब वो हिलाता है तो उसके मुंह से इस तरह से एक फाइबर जो है वो भी निकलता जाता है और फाइबर जैसे ही एयर के कांटेक्ट में आता जाता है तो वो सख्त होता जाता है, हार्ड हो जाता है और वो Silk Fibre बनता है, ठीक है। वो हार्ड होके क्या बन जाता है, Silk Fibre बन जाता है। Soon the caterpillar completely cover itself by silk fibre. अब क्या होगा, Caterpillar जो है वो इस तरह से जो है वो अपने चारों ओर, जैसे मान लो कि ये Caterpillar है तो इस तरह से अपने चारों ओर जो है वो इस तरह से शेप में, इस तरह से जो है वो एट की शेप में जो है वो Silk Fibre को रिलीज़ कर रहा है, सेक्रेट कर रहा है। और Silk Fibre जैसे ही एयर के कॉन्टेक्ट में आता है तो वो सख्त हो जाता है। तो धीरे धीरे क्या होता है, जो आपका Caterpillar होता है वो इसके अंदर रह जाता है, ठीक है। जो Silk Fibre है वो इसको पूरी तरह से बाहर से कवर कर लेता है और Caterpillar इसके अंदर ही रह जाता है। और ये जो चीज़ बनती है, जो Silk फाइबर्स बनते हैं इस तरह से जो कवरिंग बनती है वो होती है cocoon. This covering is known as cocoon. कौन सी कवरिंग, जब आपका Caterpillar एट की शेप में इस तरह से जो फाइबर अपने मुंह से निकाल रहा था और ये जो फाइबर जब एयर के कांटेक्ट में आके सख्त हो जाते हैं, जिनको हम Silk फाइबर, ठीक है, जो Silk फाइबर बनाते हैं, तो ये जो है पूरी तरह से फिर ये जो Silk फाइबर है ये Caterpillar को अपने अंदर जो है वो कवर कर लेते हैं, यानी कि जो Caterpillar है उसको पूरी तरह से ढक देते हैं। इस तरह से जो है फिर वो कोकून बन जाता है, पूरी तरह से जो है वो कवरिंग बन जाती है बाहर से, और इस कवरिंग को हम कहते हैं cocoon. The further development of the moth continues inside the cocoon. और ये जो कोकून फिर बनता है और इसके अंदर जो Caterpillar है, अब Caterpillar क्या बन जाएगा अंदर, कोकून जब पूरी तरह से कोकून जब इस Caterpillar को पूरी तरह से ढक लेता है तो ये Pupa बन जाता है। जो अंदर स्टेज होगी वो कौन सी होगी, Pupa, ठीक है। जो कोकून है, कोकून के अंदर कौन सी स्टेज होती है, Pupa स्टेज होती है। और ये जो कवरिंग होती है, जो कवरिंग होती है जिसके अंदर आपका Pupa होगा वो होगा कोकून, ठीक है। और जब ये Pupa अंदर होगा तो इस कोकून के अंदर ही जो है वो धीरे धीरे ग्रो करता रहता है, बड़ा होता जाता है, मतलब कि ये जो है अंदर डेवलप होता रहता है, ठीक है, अंदर जो है वो ग्रोथ करता रहता है। तो हमने पूरी स्टेज में इसमें क्या देखा, क्या क्या हमने पढ़ा, हमने देखा कि जो अडल्ट मॉथ होते हैं, ठीक है, सबसे पहले तो जो फीमेल है वो एग हैच करती है। कैसे हैच करती है, मेल एंड फीमेल दोनों मेटिंग करते हैं, मेटिंग यानी कि दोनों रिप्रोडक्शन करेंगे, और फिर उसके बाद जो फीमेल है वो एग देती है, अंडे देती है, और कहाँ पे देती है, मलबरी लीव्स, क्योंकि ये मलबरी लीव्स को खाती है। मलबरी होता है शहतूत, तो ये शहतूत की पत्तियों को खाती है, मतलब शहतूत की पत्तियों को खाते हैं दोनों ही, ठीक है, मेल और फीमेल। और इन पे जो है फीमेल आपकी एग देती है मेटिंग के बाद, मेटिंग के बाद एग देगी और एग जो है ये हैच होंगे, टूटेंगे और उनमें से Larva निकलेगा। लार्वे को हम कहते हैं Caterpillar या फिर silkworm. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो है ये silkworm है, ये Caterpillar है, ठीक है। अब ये जो silkworm है, ये जो इसका हेड है, इसको ये जो है ये इस तरह से घुमाता जाता है, इस तरह से घुमाता जाता है, और जैसे जैसे घुमाता जाएगा तो इसके मुंह से जो है वो थ्रेड भी निकलता जाता है, और थ्रेड जैसे ही एयर के कॉन्टैक्ट में आता है तो वो क्या होता जाता है, हार्ड होता जाता है और वो Silk फाइबर बन जाता है, ठीक है। जो हार्ड होता जाता है वो Silk फाइबर बन जाता है और धीरे धीरे ये पूरी तरह से जो है इस Caterpillar को कवर कर लेता है। इस तरह से यहाँ पे जैसे पूरी तरह से यहाँ से शुरू हुआ था और पूरी तरह से जो है वो इस तरह से कवर कर लेता है और ये क्या बन जाता है, फिर कोकून बन जाता है। और कोकून के अंदर जो स्टेज होगी वो होती है Pupa. सबसे पहले एग था, एग हैच हुआ, फिर इसने Larva बनाया, Larva silkworm हुआ या फिर इसको आप Caterpillar कहते हैं। Caterpillar जो है वो इस तरह से एट की मूवमेंट में जो है वो अपना सिर हिलाता है और एक फिर क्या बना देता है, कोकून बना देता है। और कोकून के अंदर जो स्टेज होती है वो होती है Pupa, और Pupa जो है वो कोकून के अंदर ही डेवलप होता रहता है, अंदर ही जो है वो ग्रो करता रहता है। और फिर बाद में इसमें विंग्स आ जाते हैं, बाद में ये जो ग्रो कर लेता है, जब ये मैच्योर हो जाता है Pupa, जब मैच्योर हो जाता है कोकून के अंदर तो ये विंग्स डेवलप कर लेता है। और फिर एक स्टेज ऐसी आती है कि इस Pupa को तोड़कर Pupa में से निकल कर ये उड़ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है ये लाइफ हिस्ट्री है।
इस तरह से ये जो आपने देखा कि लाइफ हिस्ट्री है, किस तरह से जो है वो कोकून बनता है और कोकून किस चीज़ का बनता है, Silk फाइबर्स का बनता है। Silk fibres are used for weaving silk cloth. अब ये जो Silk के फाइबर्स होते हैं इनका यूज़ कहाँ पे करते हैं, Silk के कपड़े बनाने में इनका यूज़ होता है। Can you imagine that the soft silk yarn is as strong as comparable thread of steel. तो क्या आप इमेजिन कर सकते हो ये जो Silk यार्न होता है, Silk का जो धागा होता है, ये सॉफ्ट होता है, ठीक है, सॉफ्ट तो होता है बहुत, ये बहुत स्ट्रॉन्ग भी होता है। जैसे अगर आप कंपेयर करो कि जो स्टील की जो थ्रेड होगी, ठीक है, जो स्टील की थ्रेड होगी उतना ही मजबूत जो है वो आपका Silk का यार्न होगा, ठीक है। जितनी मजबूत आपकी स्टील की थ्रेड होगी, स्टील का धागा होगा, उतना ही स्ट्रॉन्ग जो है वो आपका Silk का धागा होता है। The silk yarn और thread is obtain from the cocoon of the silk moth. अब हमें पता है जो कोकून होता है वो किस चीज़ का बना होता है, वो Silk फाइबर का ही बना होता है, क्योंकि Silk फाइबर जो आपका Caterpillar सेक्रीट करता है वो एयर के कांटेक्ट में आके सख्त हो जाते हैं और Silk फाइबर बनाते हैं। तो कोकून किस चीज़ का बना होता है, Silk फाइबर का बना होता है, और silkmoth जो है वो कोकून बनाता है। There is a variety of silk moth which look very different from one another and the silk yarn they yield is different in texture. तो बहुत तरह के अलग अलग वैरायटी के जो हैं वो silkmoth पाए जाते हैं। जैसे आपने देखा था कि शीप होती हैं तो शीप की भी अलग अलग ब्रीड्स होती हैं, शीप की अलग अलग नस्लें होती हैं, ठीक है। तो उसी तरह जो silkmoth हैं उनमें भी नस्लें होती हैं, उनमें भी अलग अलग वैरायटी होती हैं, और हर तरह की वैरायटी वाला Silk, silkmoth जो है वो तरह तरह के अलग अलग वैरायटी के ही Silk जो है वो Silk फा-, Silk फाइबर बनाता है, ठीक है। अब जैसे उनमें भी अलग अलग होते हैं, उनके टेक्सचर अलग होते हैं। जैसे अलग अलग जो silkmoth होंगे वो अलग अलग तरह के Silk फाइबर बनाएंगे, कुछ कोर्स बनाएंगे, कईयों के कोर्स मीन जो सख्त होते हैं थोड़े, कुछ स्मूथ बनाएंगे, कुछ शाइनी बनाएंगे जो चमकदार होंगे। Thus tasar silk, muga silk, kosa silk etcetera are obtained from cocoon spun by different types of moth. तो यहाँ पे जो है ये कुछ एक जो है वो टाइप्स दी गई हैं कि अलग-अलग वेराइटी के जो मॉथ्स होते हैं वो अलग-अलग तरह के, जैसे कि तसर Silk है, मूगा Silk है, कोसा Silk है, तो अलग-अलग वेराइटी के Silk ये फाइबर ये बनाते हैं। The most common silk moth is the mulberry silk moth. और जो मोस्ट कॉमन, ज़्यादातर जो कॉमनली पाया जाता है वो कौन सा है, मलबरी silkmoth. ये मलबरी यानी कि सहतूत की पत्तियों को खाता है। The silk fibre from the cocoon of this moth is soft, lustrous and elastic and can be dyed in beautiful colour. अब ये जो silkmoth है, जो मलबरी silkmoth है, इसका जो Silk फाइबर होता है वो कैसा होता है, सॉफ्ट होता है, चमकीला होता है, इलास्टिक होता है, यानी कि स्ट्रेचेबल होता है, लचीला होता है, ठीक है। और इसको जो है वो अलग-अलग कलर में हम इसको डाई भी कर सकते हैं। सेरीकल्चर और culture of silkworm is a very old occupation in India. Sericulture क्या है, जब हम रेशम के कीड़ों को पालते हैं रेशम पाने के लिए, तो वो होता है sericulture. Rearing of the silkworm to obtaining silk is called sericulture. ठीक है, तो इंडिया में, देश मतलब भारत में जो सेरीकल्चर है वो बहुत ही पुराना ऑक्यूपेशन है। ठीक है, बहुत ही पुराना व्यवसाय है, काफ़ी टाइम से जो है वो इंडिया में ये चला आ रहा है। India produces plenty of silk on a commercial scale. Plenty होता है बहुत ज़्यादा, तो भारत जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में व्यावसायिक रूप से जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में Silk का उत्पादन करता है। एक्टिविटी 3.5 है, collect pieces of silk cloth of various types and paste them in your scrap book. तो आप क्या करेंगे, जो अलग-अलग प्रकार के जो Silk होते हैं, आपने अलग-अलग तरह के Silk के जो टाइप्स होते हैं उनके छोटे-छोटे कपड़ों को इकट्ठा करना है और उनको आपने अपनी स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है। ठीक है, you can find them in a tailor shop among the heap of waste cut pieces. तो आपको वो कहाँ मिलेंगे, जो दर्जी होता है, दर्जी की शॉप में जो वेस्ट कपड़ों के जो वेस्ट कपड़ों के जो ढेर होते हैं वहाँ पे आपको जो है वो, अ, पीसेस मिल जाएंगे। हीप यानी कि जो ढेर होता है, ठीक है, तो वहाँ पे आपको इनके जो है वो Silk के, अ, Silk के जो टुकड़े होते हैं वो मिल जाएंगे। Take help of your mother, aunt और teacher and identify the types of silk such as mulberry silk, tussar silk, eri silk, muga silk etcetera. ठीक है, तो आप अपनी मम्मी, आंटी या फिर अपने टीचर की हेल्प से जो है वो पता लगा सकते हैं अलग-अलग तरह के जो Silk होते हैं। ठीक है, जैसे कि अलग-अलग वेराइटी ऑफ Silk है, तो इस तरह के जो है वो आप पता लगा सकते हैं कि कौन से Silk है। ठीक है, compare the texture of these silks with that of the artificial silk pieces. अब आर्टिफिशियल Silk कैसे होते हैं? आर्टिफिशियल हमने शुरू में पढ़ा था, आर्टिफिशियल ऐसे फाइबर्स होते हैं जिनको हम आर्टिफिशियली, जिनको हम खुद बनाते हैं फैक्ट्रीज़ में या लैब्स में, केमिकल्स के द्वारा, प्रोसेसिंग के द्वारा। ठीक है, तो आपने जो है जो नेचुरल Silk होता है उनको आर्टिफिशियल Silk के साथ कंपेयर करना है, विच कंटेन सिंथेटिक फाइबर। ठीक है, आर्टिफिशियल जिन Silk जिनमें सिंथेटिक फाइबर्स होंगे, जिनमें मैन मेड फाइबर्स होंगे। Try and collect pictures of different moths whose caterpillar provide the various types of silk. ठीक है, अब अलग-अलग जो मॉथ होते हैं, अलग-अलग वेराइटी के जो silk moth होंगे, उनकी हमने फ़ोटो जो है आपने कलेक्ट करनी है, जिनसे हमें अलग-अलग तरह के Silk मिलते हैं। एक्टिविटी 3.6 है, take an artificial synthetic silk thread and a pure silk thread. ठीक है, तो एक आपने आर्टिफिशियल जो सिंथेटिक silk थ्रेड है वो लेनी है और एक प्योर silk थ्रेड लेनी है। प्योर मीन्स जिसे रेशम के कीड़े ने खुद बनाया हो। ठीक है, बर्न these threads carefully. अब आपने दोनों ही थ्रेड्स को जो है ध्यान से जलाना है। Did you notice any difference in the smell while burning? तो जब आप दोनों ही अलग-अलग थ्रेड्स को जलाओगे तो क्या आपको स्मेल में कोई फ़र्क लगेगा? Now burn a woollen fibre carefully. अब आप क्या करोगे, जो ऊनी धागा होता है उसको आप ध्यान से जलाइए। Did it smell like burning of artificial silk और दैट ऑफ प्योर Silk? जब आपने ऊन का वो धागा जलाया तो उसकी जो स्मेल होगी आप उसको कंपेयर कीजिए आर्टिफिशियल Silk के, Silk के साथ और जो, जो दूसरा प्योर Silk होता है उसकी स्मेल के साथ। ठीक है, कैन यू एक्सप्लेन वाई? तो आपको ये चीज़ एक्सप्लेन कर सकते हो कि उन दोनों में से किसकी स्मेल जो है वो मैच करती है। To remember.
When the cocoon stage is reached in the life history of the silk moth, try the following activity. तो अब हमने एक एक्टिविटी करनी है जिससे हम क्या याद रख सकेंगे कि जो silk मॉथ होता है, जो रेशम का कीड़ा होता है, इसकी लाइफ हिस्ट्री में कोकून की स्टेज कब आती है। तो ये याद रखने के लिए हम एक एक्टिविटी करेंगे। एक्टिविटी 3.7 है, फोटोकॉपी फिगर 3.9। तो जो आपने ऊपर लाइफ हिस्ट्री का जो ऊपर फिगर देखा था, तो आपने इसकी फ़ोटोकॉपी करवा देनी है। ये वाला जो फिगर है इसकी आपने एक फ़ोटोकॉपी कर लेनी है। फिर फ़ोटोकॉपी करके आप क्या करेंगे, ये जो अलग अलग स्टेजेस हैं इनको जो है वो आपने काट लेना है, अलग अलग इस तरह से जो है वो अलग अलग करके जो है वो उनको काट लेना है और उनको एक मिक्स कर देना है, ठीक है। इस तरह से आपने क्या करना है, फिर cut out pictures of the stages of the life history of the silk moth and paste them on pieces of cardboard और चार्ट पेपर। तो आपने उन पीसेस को अलग अलग जो स्टेजेस हैं उनको काट के जो है या तो कार्डबोर्ड पे या फिर चार्ट पेपर के ऊपर लगा देना है। जंबल देम, ठीक है, जंबल यानी कि उनको मिक्स कर देना है। Now try and arrange the stages in the correct sequence. अब आपने क्या करना है, अब आपने जो करेक्ट सीक्वेंस है, ठीक है, करेक्ट सीक्वेंस में लगाना है कि सबसे पहले जो है वो मेल एंड फीमेल मेटिंग करते हैं, मेटिंग के बाद क्या करते हैं वो एग देते हैं, ठीक है, जो फीमेल होती है वो एग देती है, एग हैच करते हैं, एग टूटते हैं और फिर उनमें से Larva निकलता है। Larva जो है वो क्या करता है, इस तरह से Larva जब Pupa बनना होता है तो उस तरह से जो है वो एयर की शेप में अपने मुँह से एक फाइबर निकालता जाता है और ये जो फाइबर है वो एयर के कांटेक्ट में आते ही क्या होता है, एयर के कांटेक्ट में आते ही वो हार्ड हो जाता है और वो Silk Fibre बना देता है और वो जो आपका Caterpillar है वो पूरी तरह से अंदर इस फाइबर के अंदर जो है वो ढक जाता है, पूरी तरह से कवर हो जाता है। और जब ये पूरी तरह से बन जाता है तो इसको हम कोकून कहते हैं और कोकून के अंदर जो स्टेज होती है वो होती है Pupa, ठीक है। और Pupa जो है वो इस कोकून के अंदर ही बढ़ता है, इस अच्छे से ग्रो करता है और फिर उसमें जो है वो विंग्स डेवलप हो जाते हैं, पंख लग जाते हैं और फिर बाद में इस कोकून को तोड़कर वो बाहर निकल जाता है, उड़ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से आपने करेक्ट सीक्वेंस में लिखना है। Whoever does it fastest win, तो सबसे पहले कौन ऐसा करने में जीतेगा। You may also describe the life history in your words. तो आप अपने शब्दों में कि किस तरह से आप क्या सोचते हो कि किस तरह से लाइफ हिस्ट्री है, तो उसको आप अपने शब्दों में भी जो है वो डिस्क्राइब कर सकते हो। Write it down your scrap book, और इसको आप अपनी स्क्रैप बुक में लिख सकते हो, ठीक है। In India women are significantly involved in various kinds of industry related to silk production. तो भारत में जो महिलाएं हैं वो बहुत ही सिग्निफिकेंटली, बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से जो है वो ऐसी इंडस्ट्री के साथ जुड़ी हुई हैं जहाँ पे Silk की प्रोडक्शन होती है, जहाँ पे Silk बनाया जाता है, ठीक है। These are rearing of silkworm, reeling of silk from cocoons and processing of raw silk into fabric. और ये जो इंडस्ट्रीज़ हैं इनमें क्या किया जाता है, रीयरिंग ऑफ silkworm, ठीक है, जो रेशम के कीड़े होते हैं उनको पाला जाता है, उनकी रीलिंग की जाती है। जब Silk फाइबर्स आ जाते हैं तो कोकून से Silk Fibre को कैसे लिया जाता है, कैसे उनकी रीलिंग की जाती है, ऐसे फैक्ट्रीज़ में, ठीक है। और फिर जो रॉ Silk आपके पास आता है, जो Silk के फाइबर्स आपके पास आते हैं, उनसे रेशम के कपड़े कैसे बनाए जाते हैं, तो इस तरह इस तरह की इंडस्ट्रीज़ में जो है वो महिलाएं जो हैं वो काम करती हैं। By their enterprise they contribute to the nation's economy, ठीक है। एंटरप्राइज होता है काम करना, ठीक है। तो अपने वो इस काम से जो है वो नेशन की इकोनॉमी यानी कि जो एक तरह से जो कह सकते हैं जो अर्थव्यवस्था होती है, ठीक है, जो फाइनेंस होता है, तो अपने इन काम से जो है वो देश की अर्थव्यवस्था में यानी कि जो देश की अर्थव्यवस्था और जो देश की मतलब फाइनेंस बढ़ाने में जो है वो अपना योगदान देती हैं। कंट्रीब्यूट होता है योगदान देना, ठीक है। तो इस तरह से जो है वो योगदान देती हैं। China leads the world in silk production. अब जो चाइना है वो लीड करता है, यानी कि चाइना टॉप पे है, सबसे ज़्यादा जो Silk की प्रोडक्शन होती है पूरे वर्ल्ड में वो कहाँ होती है, चाइना में होती है। India also ranks among the leading silk producing country. और जो भारत है वो भी मतलब बहुत सारे जो देश जो Silk प्रोड्यूस करते हैं तो उनमें जो है वो गिना जाता है, ठीक है, उनमें जो है वो बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन जो है वो भारत भी करता है। तो यहाँ पे इस वीडियो में आज हम यहीं तक पढ़ेंगे। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज रह गई हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है, अच्छी लगी है, तो आप इसे लाइक, Share And Subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।